हेलो फ्रेंड्स, मैं Hamiduddin Ahmed, lecturer mechanical production. आज का हमारा टॉपिक है Ozone Layer Depletion। मैं ओजोन लेयर के ऊपर एक बार, ओजोन होल पे एक बार पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन ये Ozone Layer Depletion के ऊपर वीडियो बनाया गया है क्योंकि अभी ये काफ़ी चर्चा में चल रहा है, इसलिए। आ, तो शुरू करते हैं। आज का विषय हमारा क्या है, ओजोन होल, ओजोन होल के कारण जो ओजोन लेयर पे जो ओजोन होल हुआ है उसके Ozone Layer Depletion के कारण है। तो चलिए शुरू करते हैं। ओजोन होल सबसे पहले देखने में देखते हैं कि चर्चा में क्यों है। वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि आर्कटिक परत में, आर्कटिक क्षेत्र में जो ओजोन परत के अंदर जो होल था वो बंद हो चुका है। अब वैज्ञानिकों का मानना है कि ओजोन होल के बंद होने का कारण ध्रुवीय भंवर यानी पोलर वर्टेक्स की घटना है, ना कि कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान प्रदूषण का स्तर कम होना है। अब हम देखते हैं कि जैसे ओजोन लेयर करती क्या है। ओजोन लेयर क्या है, बेसिकली हमारे जो सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणें हैं उनको रोकती है। इसके अंदर ये बेसिकली स्ट्रेटोस्फेयर और ट्रोपोस्फेयर की भी दोनों क्षेत्रों में पाई जाती है। जीरो से दस किलोमीटर में ट्रोपोस्फेयर के अंदर और फिर दस से पचास किलोमीटर में स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर पाई जाती है। ओजोन परत और पैराबैंगनी किरणें। अब ओजोन परत सूर्य से आने वाली यूवी किरणों से हमारी रक्षा करती है, ये तो हम सब जानते ही हैं। अब ओजोन अत्यधिक क्रियाशील गैस है और रंगहीन गैस है। सबसे ज़्यादा ओजोन पृथ्वी की सतह से लगभग दस से पचास किलोमीटर के बीच में होती है। इनके बीच में जो उस, जो ऊपर दस से पचास किलोमीटर के बीच में जो ऊपर समताप मंडल है उसके अंदर पाई जाती है। अब समताप मंडल में पाए जाने वाले ओजोन हानिकारक पैराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर पहुंचने से रोकती है, इसलिए इसे क्या गुड ओजोन भी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं जैसे ओजोन होल के बारे में। तो ये ओजोन लेयर है, यहाँ पे ओजोन लेयर है, ओजोन लेयर की वजह अब ओजोन लेयर में, में होल क्यों हुआ है, सबसे पहले तो ये बात करते हैं। ओजोन लेयर में होल हुआ था वो इस वजह से हुआ कि जो पृथ्वी से निकलने वाले धुआं और पॉल्यूशन की वजह से और सीएफसी जो निकलता है उसकी वजह से, उसकी वजह से ओजोन के अंदर होल हुआ था सबसे ज़्यादा। हाँ, पिछले कुछ दशकों में क्या हुआ, मानव निर्मित रसायनों से वायुमंडल में मौजूद ओजोन की मात्रा पर असर पड़ा। इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव क्या है, अंटार्कटिका में देखा गया, अंटार्कटिका क्षेत्र में। अब अंटार्कटिका क्षेत्र में क्या है, ओजोन के रासायनिक विशाल विनाश होता है, जो उसको हम क्या करते हैं अपन ओजोन होल कहते हैं। ओजोन होल कोई सचमुच का छेद नहीं होता, बल्कि क्या है, ये एक बल्कि ये एक समताप मंडल का वह हिस्सा होता है जहाँ पर ओजोन की क्या है सांद्रता होती है, मीन्स कंसंट्रेशन होती है, वो क्या बहुत कम हो जाती है। अब हानिकारक रसायनों ने से समताप मंडल में ओजोन की मात्रा को प्रभावित करते हैं। लेकिन क्या हुआ, आर्कटिक क्षेत्र में इतना बड़ा ओजोन होल बनने का विज्ञान का के कारण क्या हुआ, वैज्ञानिकों में चिंता हो गई।
चिंता का विषय बन गया। फिर ओजोन लेयर क्षरण, जो क्षरण के लिए क्या हुआ है, बेसिकली मानव निर्मित रासायनिक जिम्मेदार है। मानव निर्मित रासायनिक में जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, मोटर व्हीकलों से निकलने वाला धुआँ है, एरोप्लेन से निकलने वाला धुआँ है, और ये सब चीज़ें हैं, इसकी वजह से क्या है, ओजोन होल बन गया। अब आर्कटिक क्षेत्र में ओजोन होल हुआ जब उत्तरी ध्रुव में आर्कटिक क्षेत्र में उपस्थित समताप मंडल का जो हिस्सा है उसके अंदर आर्कटिक क्षेत्र की तुलना में अधिक भूभाग और पर्वत श्रृंखलाओं से घिरा हुआ है वो। अब ये भूभाग में क्या है, पर्वत श्रृंखलाएं मौसम के पैटर्न को प्रभावित करती हैं। अब 2020 की शुरुआत में क्या हुआ कि आर्कटिक क्षेत्र में पोलर वर्टेक्स की स्थिति जो थी वो असाधारण रूप से लंबे समय के लिए बनी रही, जिसके चलते ओजोन परत कमज़ोर हो गई। अब पोलर वर्टेक्स में पृथ्वी के दोनों ध्रुवों पर निम्न वायुदाब वाला विस्तृत क्षेत्र होता है, ये होता है पोलर वर्टेक्स। तो इस दौरान यहाँ पर तापमान माइनस छिहत्तर डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुँच जाता है। अब इसके चलते आर्कटिक क्षेत्र में समताप मंडल में कई महीनों तक क्या हुआ, तापमान में काफ़ी कमी रही और पोलर वर्टेक्स, पोलर स्ट्रेटोफेयर्स, इसे कहते हैं पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड का निर्माण हुआ, स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड का निर्माण हुआ। इस स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड के साथ साथ क्या हुआ, पोलर वर्टेक्स भी बना रहा। जब पोलर वर्टेक्स की स्थिति सामान्य हुई तो ओजोन होल के अंदर क्या कमी आने लगी और ओजोन ओजोन होल बंद हो गया। अब ओजोन होल क्या हुआ, लगभग पूर्ण तरह से बंद हो चुका है आज की तारीख में, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है। और लेकिन फिर भी हमको इसके बारे में ध्यान रखना चाहिए। तो अब ओजोन लेयर के क्या है, इसके परत, ओजोन परत के संरक्षण के लिए क्या है, वियना कन्वेंशन की गई थी। ओजोन परत को बचाने के लिए सीएफसी के उत्सर्जन को कम करने के लिए 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को सत्यासी को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लाया गया था, है ना। इसके अंदर क्या, उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर ओजोन परत को नष्ट करने वाले पदार्थों की रोकथाम के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय समझौते पर हस्ताक्षर किए गए, जिसको हम मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल भी कहते हैं। और इसी वजह से 16 सितंबर को प्रतिवर्ष ओजोन डे भी मनाया जाता है। 16 सितंबर को ओजोन डे भी मनाया जाता है। तो आज के टॉपिक में इतना ही कि हम देखा कि ओजोन लेयर में जो डिप्लेशन हुआ था वो काफ़ी हद तक कम हो चुका है और हम आगे भी ध्यान रखें ताकि क्या है ये आगे ना बढ़े। ओजोन होल, ओजोन नहीं होने से हमारे क्या बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि सूर्य से आने वाली यूवी यूवी जो रेज होती हैं उनकी वजह से क्या है पेड़ पौधों को भी नुकसान है, जीव जंतुओं को भी नुकसान है और इंसानों को भी नुकसान है। इसकी वजह से मानव के अंदर तो कैंसर जैसी गंभीर बीमारियाँ भी उत्पन्न हो सकती हैं। इसलिए हमको चाहिए कि हम कम से कम पॉल्यूशन करें, पॉल्यूशन बिल्कुल ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएँ और एसी का इस्तेमाल कम करें जहाँ तक हो सके, ताकि क्या है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उत्सर्जन बहुत कम हो सके। और एसी भी अगर हम इस्तेमाल करें तो ऐसे इको फ्रेंडली रेफ्रिजरेंट वाले एसी इस्तेमाल करें जिससे कि Ozone Layer को क्षति ना हो। तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, thank you.